नमस्कार, जय हिंद। इस वक्त मैं मौजूद हूँ munger जिले के संग्रामपुर प्रखंड में और हमारे पीछे आप एक भवन देख रहे होंगे। इस भवन का निर्माण ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि पिछले आठ या दस साल से ये भवन बनाया गया है। चलिए हम आपको बताते हैं कि ये भवन किस लिए बनाया गया है। ये जो है आंगनवाड़ी केंद्र बनाया गया है और इस आंगनवाड़ी केंद्र की क्या स्थिति है वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं आपको कुछ दिखाऊंगा, आप हमारे साथ देख सकते हैं कि इस आंगनवाड़ी केंद्र की स्थिति क्या है। सबसे पहले तो इसको अर्धनिर्मित बनाया गया है, ना तो इसमें दरवाजा लगाया गया, ना ही खिड़की लगाया गया है। और दूसरी बात कि आप देख सकते हैं कि इस भवन में जो है पढ़ने के लिए आपको विद्यार्थी शायद ही नजर आएगा यहाँ पर, लेकिन गाय और भैंसों के चारे के लिए आपको बहुत कुछ नजर आएगा। और इससे ये बताता है कि किस प्रकार से शिक्षा विभाग का जो है लापरवाही वो साफ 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 दिख रहा है। और इस भवन को तकरीबन जो है लाखों रुपया खर्च करके बनाया गया है, जरूर गया है, लेकिन आप देख सकते हैं, हम दिखाना चाहेंगे आपको कि किस प्रकार से जो है इसमें मतलब कह सकते हैं कि घोर लापरवाही जो है शिक्षा विभाग का देखने को मिल रहा है। इसमें आप देख सकते हैं इसको किचन के रूप में बनाया गया है, रसोईया के रूप में बनाया गया, लेकिन आज तक इसमें जो है भोजन ये कुछ भी नहीं बना होगा। मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, क्योंकि जिस प्रकार से इसकी आप स्थिति देख रहे हैं, और मैं आपको बगल में दिखाऊंगा शौचालय की क्या स्थिति है। लगभग जो इस प्रकार से कहीं ना कहीं इसको भ्रष्टाचार में इस प्रकार से सम्मिलित किया गया है कि इसको सिर्फ बना के इसको सिर्फ दर्शाया गया है और इस पे ना जाने कितने पैसे जो है गपतगोल किया गया होगा जिन्होंने इनको बनाया है। और मैं बता दूं कि ये ददरी जाला पंचायत का मामला है और वार्ड संख्या एक का है। और ये केंद्र कितना है? सतासी। अच्छा, अब हमारे साथ जो है प्रखंड के प्रमुख मौजूद हैं और जब ये यहाँ पे देखने आए तो हमें जानकारी मिला, हमने सोचा कि इसको दिखाया जाए। अच्छा, जान आप क्या देखने के लिए आए हैं यहाँ पे प्रमुख साहब?
देखिए, हम तो पहले देखने के लिए हमको जब वहाँ से ग्रामीण लोग से सूचना मिला कि आंगनवाड़ी केंद्र में पढ़ाई बढ़िया नहीं होता है, ठीक है।
जी। जी।
इसके बाद ग्रामीण के द्वारा जब हमको खबर मिला तो हम आए, कल भी आए और आज भी आए।
जी। जी। जी।
ये आंगनवाड़ी केंद्र है, केंद्र संख्या कितना है ये? सतासी।
जी।
जबकि बच्चे को यहाँ पढ़ाना चाहिए, अब वो फिलहाल वहाँ पढ़ा रहे हैं, क्या बोलते हैं उनको, आंगनबाड़ी क्या है वो, सामुदायिक भवन केंद्र है।
हम्म। समुदाय सामुदायिक केंद्र, सामुदायिक भवन में पढ़ाया जा रहा है।
हाँ,
और अच्छा, जो इसको बनाया गया है, इसको देखकर ऐसा लगता है कि कभी इसमें जो है पढ़ाई नहीं हुआ है, नहीं हुआ है।
नहीं हुआ कभी नहीं।
तो इसमें किसकी लापरवाही नजर आती है?
देखने के बाद तो अंदाजा लगता है कि जब से ये बना है तब से हमको लगता है कि अभी तक इसमें पढ़ाई नहीं हुई है।
जी, नहीं हुई है। पढ़ाई पढ़ाई हुआ है इसमें?
नहीं सर नहीं हुआ।
नहीं हुआ है। तो इसको ऐसे बना के छोड़ दिया गया है।
और
तो कौन बनवाया इसको? बनवाने वाला कौन थे?
बम बम बनाया है।
मुखिया बनाया है। तो यहीं के मुखिया थे, यहीं के मुखिया थे, उन्होंने इसको बनाया गया था, लेकिन चालू नहीं किया गया अभी तक।
हाँ।
और यही कारण है कि जो पढ़ाई है वो सामुदायिक स्वास्थ्य कहाँ पे हो रहा है?
ये सामुदायिक भवन।
सामुदायिक भवन में हो रहा है। वो सामुदायिक भवन में हो रहा है पढ़ाई, और वहाँ पर उस सामुदायिक भवन की स्थिति जो है इतनी जर्जर है, मैं आपको क्या बताऊंगा। आपको मैं वीडियो डालूंगा, इसमें आप देख सकते हैं किस प्रकार से उस सामुदायिक भवन की स्थिति है। और यही कारण है कि इसको सिर्फ बना के छोड़ दिया गया है। तो इसमें क्या लगता है, किसकी लापरवाही आपको लगता है इसमें? आप अच्छा विजिट करने आए, क्या सोच के आए थे आप विजिट करने के लिए?
देखिए, हमको तो सबसे पहले देखिए ये करना है कि जितने भी संग्रामपुर प्रखंड के पदाधिकारी हैं सब मिले भगत हैं।
जी। जी, पदाधिकारी की मिलीभगत है।
ठीक है? हाँ।
अच्छा, और यही कारण है कि जो है
और ये हम डीएम साहब को
जी।
सूचना भी देंगे।
सूचना डीएम साहब को दिया जाएगा।
जी।
तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि सबकी मिली भगत से ही जो इस प्रकार से अ, हो रहा है।
हो रहा है।
तो इसमें पढ़ाई होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
बिल्कुल होना चाहिए।
लाखों का ये भवन क्यों बनाया गया है आखिरकार?
शिक्षा के लिए बनाए गए।
शिक्षा के लिए बनाया गया है, लेकिन आप देखते हैं किस प्रकार से इसमें शिक्षा मिल रहा है, देख रहे हैं आप।
जी। जी तो वो तो हम देख ही रहे हैं।
अब सोचिए कि इस प्रकार से लाखों करोड़ों का भवन सरकार के द्वारा बनाया जाता है, लेकिन जो निचले पदाधिकारी होते हैं वो किस प्रकार से इसका इस्तेमाल करवाते हैं। आप देख सकते हैं इस भवन को जो है यूं ही अर्धनिर्मित छोड़ दिया गया है और उसका एक कारण यह है कि वो कागजों पर दर्शा दिया गया होगा कि जो है इसको पूर्ण रूप से कंप्लीट कर दिया गया है। मैं सच बोल रहा हूँ कहीं ना कहीं।
जी जी जी।
और लेकिन आप जमीन पर उतर कर देखिए कि अभी तक हमको नहीं लगता कि कोई पदाधिकारी या कोई भी इसको देखने के लिए भी आए होंगे इस भवन को। अगर देखने के लिए आते तो कहीं ना कहीं आज ये जो है संपूर्ण रूप से बढ़िया होता और इसमें पढ़ाई हो रहा होता। सही बात है, और वही कारण है कि आप आए हैं।
जी। जी।
तो क्या इस पे क्या एक्शन लेना चाहेंगे, क्या इसमें निर्णय होगा आखिरकार?
देखिए पहले तो हम ये कहना चाहते हैं मेरे ग्रामीण लोग से ये आग्रह है ठीक है कि सबसे पहले आप लोग भी थोड़ा ध्यान दीजिए जहाँ गलत होता है गलत को होने नहीं दीजिए ठीक है।
जी।
और विशेष हम क्या बताएं।
तो इसमें पढ़ाई क्या उम्मीद है कि चालू होगा इसमें
भी उसमें जांच
ये
पढ़ाई?
कीजिएगा बच्चा को तो एक भी नाम वाला नहीं है समझे?
अच्छा।
और जब पदाधिकारी आता है तो पूछता है कि फलना कौन है?
जी। हाँ।
तो कहता है कि वो बाहर चल गया और यही है। वो चिंता नहीं है ना है।
अच्छा।
उसमें बहुत जो है बिना नाम का बच्चा और दूसरे बच्चा कह देता है ये इसका नाम है।
आंगनबाड़ी केंद्र में
हाँ एक दिन हम जांच करते देखे हैं।
ठीक है अभी हम चलते हैं वहाँ।
कहीं ना कहीं इन सब चीजों पे प्रमुख साहब जांच होनी चाहिए। और देखिए
खाली जांच
जी जी बिल्कुल होना।
गलती कहीं ना कहीं एक तरफ से नहीं है, कहीं ना कहीं जरूर यहाँ पर भी कुछ परेशानी है।
कर रजिस्टर खाली।
और पदाधिकारी तो किस नींद में सोए हैं ये तो खैर वही जानते होंगे, लेकिन इन सब चीजों पे ध्यान देना चाहिए। कहीं ना कहीं बच्चों के भविष्य के साथ जो है खेला जा रहा है और यही कारण है कि आज तक कोई इन सब चीजों पे ध्यान नहीं दिया गया। अगर ध्यान देते, जैसे आज प्रमुख साहब इनको इस चीज को विजिट करने के लिए आए, जैसे इन चीज को दिखाने के लिए आए, खैर उसी तरह अगर कोई पदाधिकारी आए यहाँ पर और अगर इन सब चीजों का जांच करे तो निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं सुधार आएगा।